जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देखिए, किसी भी व्यक्ति की जो कुंठा होती है वो कहीं भी बाहर आ सकती है। कुंठा को बाहर आने के लिए कोई सही समय, सही वक्त की ज़रूरत नहीं होती, सही जगह की ज़रूरत नहीं होती। कुंठा कुंठा होती है, वो कहीं भी बाहर आ सकती है। अब ऐसे ही कई लोगों को कुंठा हो गई, बरनौल की ज़रूरत पड़ गई, जब एक बार फिर से मोदी जी कई सारे देशों की यात्रा पर एक साथ निकले और कई जगहों पर उनको जो इज्जत मिली वो देखकर भारत में लिटरली कई लोगों को बहुत कुंठित महसूस हुआ और इसके अलावा कई लोग जल भी गए, जैसे में कि मतलब बरनौल की जो पूरी की पूरी डिमांड थी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई। अब ऐसे में देखिए, आपको ऐसे लोगों से सहानुभूति रखनी चाहिए। बेचारे साल भर ढोल पीटते रहते हैं कि मोदी जी ऐसे, मोदी जी वैसे, मोदी जी ने ये किया, मोदी जी ने वो किया, लेकिन आखिर में इन सबके इस ढोल पीटने की जो मेहनत होती है उसका कोई रंग निकल कर नहीं आता। सब चीज़ों के ऊपर पानी फिर जाता है जब दुनिया भर में उनको वो इज्जत मिलती है जिसकी कि वाकई में आज की तारीख में भारत भी हकदार बन चुका है। एक तरफ हम देखते हैं राहुल गांधी को, जो लंदन जाते हैं और भारत के बारे में एक प्रकार की जो मानसिकता को क्रिएट करते हैं, वो टू इंडियन टाइप की, जो कि एक कॉमेडियन ने किया था, कि उसको देखकर जो बाहर के लोग हैं वो तो खुश होते हैं कि हाँ भाई भारत में बुरा हो रहा है, लेकिन भारत के लोग दुखी हो जाते हैं कि यार ऐसा बोलने की ज़रूरत क्या है, मतलब तुम 19 को 20 करके बता रहे हो, राई का पहाड़ बना के बता रहे हो, वही बात होती है। मतलब ऐसे में जो ऐसे कई सारे लिबरल्स होते हैं, बुद्धिजीवी होते हैं, अपने आप को पढ़ा लिखा एलीट समझने वाले लोग होते हैं, इन लोगों को काफ़ी बुरा लगता है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आप लोगों ने मेरा ये वीडियो नहीं देखा है, जो कि मैंने इस समय जी ट्वेंटी की बैठक जो भारत में चल रही है उसमें किस प्रकार से मुस्लिम देशों ने भारत को धोखा दिया है उसके ऊपर बनाया है, उसे ज़रूर जाकर देखें। और साथ ही साथ उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि उस चैनल के ऊपर जस्ट पॉलिटिक्स विद नमन, इस चैनल के ऊपर मैं सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिक्स से संबंधित एक, एक से बढ़कर एक अच्छे वीडियोस डालूंगा जो कि आपको ज़रूर पसंद आएंगे। तो पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, साथ ही साथ आई बटन के ऊपर भी आपको इस वीडियो का लिंक। अब ऐसे में पापुआ न्यू गिनिया जो एक देश है जहां पर कि अभी मोदी जी गए थे, वहां के प्रधानमंत्री ने मोदी जी के पैर छूकर उनका अभिवादन किया था, उनको धन्यवाद कहा था कि उन्होंने बुरे समय में पीएनजी को दवाइयां, वैक्सीन मुहैया कराई थी कोरोना काल के समय पर। इसी बात को लेकर देखिए कई लोगों में अब कुंठा बैठ गई है और वो कुंठा धीरे धीरे ही सही लेकिन निकल कर आना शुरू हो गई। ऐसा ही कुछ वाकया हुआ अरफा खानुम शेरवानी के साथ में, जिनकी कि मैं काफ़ी इज्जत करता हूँ, वो काफ़ी वरिष्ठ पत्रकार हैं, उनका बोलने का तरीका मुझे बेहद पसंद है। लेकिन देखिए जो है सो है, बात सीधी सी है। दरअसल हुआ कुछ यूं कि इसी जो एक पीएनजी वाला पूरा किस्सा हुआ, इस किस्से को लेकर अरफा खानुम शेरवानी जी ने खुद एक वीडियो पोस्ट किया, करीब 40-42 सेकंड का वो वीडियो मैंने ट्विटर के ऊपर डाल के रखा है, आप चाहें तो वहां जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो में अरफा जी कहती हुई दिखाई पड़ी कि अब आप बताइए, यहाँ पर एक शख्स ने दूसरे शख्स के पैर छुए, अब कौन बड़ा है ये आप बताएं, मतलब पैर छूने वाला बड़ा है या जिसके पैर छुए गए वो बड़ा है। भाई सीधा सा सवाल था। मैडम का कहना मतलब तात्पर्य ये था कि मोदी जी के भले ही उनने पैर छू लिए हों पीएनजी के पीएम ने, लेकिन उसके बावजूद भी मोदी जी छोटे ही हैं, पैर छूने वाला बड़ा है। अब देखिए अगर आप मेरी बात करें तो मैं तो छोटे बड़े की बात ही नहीं कर रहा हूं।
हमारे धर्म में, हमारे सनातन धर्म में हमको जो चीज़ सिखाई जाती है वो ये है कि यदि आप किसी के भी पैर छू रहे हो, उसका मतलब ये है कि आप उस व्यक्ति को अपने से बड़ा मानते हो, आप उस व्यक्ति का आदर करते हो। बड़ा इन द सेंस पैसे के मामले में बड़ा नहीं, बड़ा इन द सेंस आदर सम्मान में आप उस व्यक्ति का अपने से बड़ा मानते हो, आप उसको काफ़ी मान सम्मान दे रहे हो और कहीं ना कहीं आप उससे आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हो कि भाई उनका हाथ आपके ऊपर बना रहे। हम जब भी अपने घर में बड़े बुजुर्गों के भी जब भी हम पैर छूते हैं तब हमारा उससे यही तात्पर्य रहता है। इससे मतलब ये नहीं रहता कि नहीं बड़े हैं तो छूना पड़ेगा, नहीं। यदि हमारे घर में जब रिश्तों की बात आती है तब कई बार हमें अपने से छोटों के भी पैर पड़ने पड़ते हैं और ऐसा नहीं कि उसमें कोई मजबूरी है, रिश्तों की भी एक अहमियत होती है। लेकिन जब हम लोग रिश्तों के बाहर इस प्रकार की घटनाएं देखते हैं तब ये देखा जाता है कि सामने वाले व्यक्ति ने बुरे समय पर आपका कितना साथ दिया। अगर साथ दिया है तो फिर आप उसके सामने नतमस्तक हो सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं। और इसमें इफ एंड बट देखने वाले लोगों को अपना मानसिक इलाज कराने की ज़रूरत है। लेकिन देखिए इसमें अरफा जी की गलती नहीं है। अरफा जी जिस बैकग्राउंड से आती हैं, जिस धर्म से मजहब से वो आती हैं, उसमें पैर छूने का इतना कोई जो एक रिलीजन होता है वो है नहीं, ठीक है, उसकी कोई मान्यता नहीं होती, तो इसलिए उनको शायद पैर छूने की जो मान्यताएं हैं वो भी पता नहीं होंगी। अभी हमने देखा जब मोदी जी Australia पहुंचे तो वैदिक मंत्रोच्चार के साथ उनका स्वागत किया गया और साथ में उनके बाजू में Australia के पीएम भी खड़े हुए थे जिनका भी तिलक हुआ। तो ये चीज़ें जो हैं ये जो लोग समझ पाते हैं वो समझ पाते हैं, जो नहीं समझ पाते हैं इन धर्म के बारे में वो लोग नहीं समझ पाते। तो इसमें अरफा जी की कोई गलती नहीं, इसलिए उनको कुछ भी नहीं बोलना चाहिए। तो सीधी बात बस यही थी। अब उनके इस ट्वीट के ऊपर देखिए कई लोग पहुंच गए बातें करने के लिए कि नहीं भैया अब हम अरफा जी को बताएंगे क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। हम जरा चल के देख लेते हैं भैया लोग क्या बोल रहे हैं। ये वो ट्वीट है जो कि अरफा जी ने खुद ही किया है। यहाँ पर ये कुछ बयालीस सेकंड का ट्वीट है। अब इस बयालीस सेकंड के ट्वीट के ऊपर रिएक्शन सामने आ रहे हैं। सबसे पहले हॉकाई ने लिखा है कि though frustrated you shouldn't appear too obvious, get over it, मतलब आप फ्रस्ट्रेटेड हैं। एक्स कैप्टन ने लिखा है कि हमारे यहाँ जो बड़े होते हैं उन्हीं के पैर छुए जाते हैं, आप लोगों की तरह नहीं जो छोटे बड़े लड़का लड़की बकरा। ओ भैया जात बात आ गई बढ़ गई। श्वेता सिंह ने लिखा है किड्स डू भारत जोड़ो यात्रा, लेजेंड्स डू अखंड दुनिया जोड़ो यात्रा। <laughs> क्या बोल दो अब वो आ, बड़ा वो है जिसको आप फोटोशॉप करती हैं, यू मॉन हौसला। अच्छा यू मीन हौसला। अच्छा ये एक ट्वीट भैया भैया काफ़ी वायरल हो रहा है। इसमें आप देख सकते हैं अरफा खानूम जी ने यहाँ पर लिखा है कि नेचर द ग्रेटेस्ट हीलर, मतलब कि जो प्रकृति है वो सबसे ज़्यादा हील करने वाली चीज़ है, सबसे बड़ी ताकत है। In the vicinity of the nature these few days of peace and gratitude is all I needed to replenish my soul. मतलब कि इस वक्त में मुझे सिर्फ अपनी आत्मा को और अच्छा पवित्र करने के लिए मुझे इसी तरह के माहौल की ज़रूरत थी। यहाँ पर वो अपनी गोदी में एक बकरे को पकड़ी हुई है। <laughs> अब अगले ट्वीट पे आते हैं, यमी मटन करी, मतलब क्या से क्या हो गया, देखते देखते वाली बात हो गई। एक तरफ ये है एक तरफ वो है, कुछ इस तरह के हालात हो गए। खैर और आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर केयूर लिखते हैं यहाँ पे कि when the you get to interview your funder what stage interview looks like. अच्छा जी, ये भी ठीक था। ये लिखते हैं मोगैम्बो लिखते हैं कि आप अपने पिताजी के अपने शिक्षक के पैर छूते हैं, यहाँ बड़ा कौन है, आप या आपके पिताजी और शिक्षक? वही वही बात मैं बोल रहा था ना।
पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री ने भारत के प्रधानमंत्री का स्वागत करते हुए उनके पैर छुए। यहाँ बड़ा कौन, जो पैर छू रहा है या जिसके पैर छुए जा रहे हैं? आपको फैसला कमेंट्स में करना है। अच्छा जी, अमित सिंह राजावत लिखते हैं, पैर उनके छुए जाते हैं जिसके लिए हृदय में सम्मान हो, और पैर वो छूता है जिसके हृदय में संस्कार हो। इसलिए ना पैर छूने वाला छोटा और ना पैर छुलवाने वाला बड़ा होता है। लेकिन सनातन संस्कार की ये बात म्लेच्छा को नहीं समझ में आएगी। पता नहीं क्या लिखा, मैं पढ़ नहीं पाया शायद से। नरेंद्र ठाकुर लिखती हैं कि अरफा ये बताना है आप भारतीय संस्कृति से कितनी दूर हैं, ये बताता है कि आप भारतीय संस्कृति से कितनी दूर हैं। अगर कुंठा द्वेष से ये वीडियो बनाया है तो ठीक है, समझ सकते हैं, लेकिन अज्ञानता से बनाया है तो आपके, आ, आपके मालिकों को आपको नौकरी से फ़ौरन निकाल देना चाहिए। जगत दरक लिखते हैं कि पैर उसी के छूते हैं जो बड़ा और महान हो, चमचे लोग जिनके भैया। सचिन जैन जी लिखते हैं पैर उसके छुए जाते हैं जिनके लिए हृदय में सम्मान हो। ये लाइन तो ऊपर से टाप ली है। आ, आ, अविनाश लिखते हैं यहाँ पर, तुम लोग जब ये किकियाने वाले वीडियो डालते हो ना तब बड़ा मज़ा आता है। भाई मुझे भी बहुत मज़ा आता है। मनोज कुमार लिखते हैं कि एजेंडा बाजों की तो पूछो मत, क्या हाल हो रहा है, और तुम तो उच्चतम स्तर की हो तो इसलिए आप वर्क मतलब कि आप बर्फ मतलब कि आइसक्रीम का इस्तेमाल कर सकती हैं, थोड़ा जल्दी आराम मिलेगा आपको। रोहित लिखते हैं यहाँ पर, जलन भी कई प्रकार की होती है, एक होती है जब कोई तुमसे बहुत आगे बढ़ जाए, एक होती है कि किसी के पास ऐसी बेशकीमती चीज़ हो जिसे तुम पूरी ज़िंदगी कभी नसीब ना कर पाओ। ये मोहतरमा दोनों से पीड़ित है। दिनेश लिखते हैं, मतलब हद है कुछ भी, वाह रे मोदी जी, इन लोगों को क्या से क्या बना दिया देखते देखते। अब तो इनके वीडियो देखकर भी बड़ी हंसी आने लगी है, क्योंकि अंदर की बात दिल के मतलब सामने निकल कर आ ही जाती है। अभिषेक लिखते हैं यहाँ पर कि आप नहीं समझेंगी पाँव छूने का महत्व, क्योंकि आपके यहाँ तो ऐसी कोई परंपरा नहीं है। वैसे हर कोई किसी के पाँव नहीं छूता, हर कोई किसी के आगे यूं ही नहीं झुकता, व्यक्ति को नहीं बल्कि उसके महान व्यक्तित्व को चरण स्पर्श किया जा रहा है। This is gratitude from their PM to our PM which actually makes me as Indian proud. लेकिन हमारे देश में उसके बावजूद भी कई सारे लोग ऐसे हैं जिनको कि बिल्कुल प्राउड महसूस नहीं होगा। उन्हीं में से एक मोहतरमा का हमने अभी ये वीडियो देखा और उसी के ऊपर हम लोगों ने बात करी। अब देखिए, जाहिर सी बात है, जैसा कि मैंने शुरुआत में भी कहा था कि भांति भांति के लोग होते हैं और अलग अलग प्रकार के लोगों को अलग अलग प्रकार की समस्याएं भी होती रहती हैं। ये भी कुछ उसमें से ही थी और उसी में की ये समस्या भी थी। बाकी आप लोगों का इस विषय में क्या कुछ कहना है, comment बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, बिल्कुल वहां जाकर comment करें। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।